नमस्कार, मैं Doctor Manish आज आपसे बात करूंगा HbA1c test को लेकर के। हीमोग्लोबिन A1C test जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट टेस्ट आज की डेट में बन चुका है। कोई भी चिकित्सक इसका प्रयोग इसलिए करता है ताकि किसी व्यक्ति के खून के अंदर पिछले तीन महीनों में शुगर का लेवल कितना रहा है उसका एवरेज की जांच करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। तो इस टेस्ट का जो आधार बनाया गया है वो आर बी सीज यानी कि रेड ब्लड सेल्स को लेकर के बनाया गया है। आर बी सीज का जो जीवन काल होता है इंसान के शरीर में 120 दिन का होता है और उसी के आधार बना करके ये टेस्ट किया गया है। आपके मन में HbA1c को लेकर के जितने भी प्रश्न हो सकते हैं उन सभी का जवाब इस वीडियो के माध्यम से देने की कोशिश की गई है। तो आ जाओ शुरू करते हैं। इसी को ग्लाइकेटेड हीमोग्लोबिन भी कहा जाता है। अब क्वेश्चन आता है कि इसकी नॉर्मल वैल्यू कितनी होती है। तो इसकी नॉर्मल वैल्यू जो होती है बड़े या बच्चे किसी के भी शरीर में सेम होती है, इसकी वैल्यू सेम इसका रिजल्ट होता है। कितना होता है? फोर से लेकर के 5.9 के बीच में जो रिजल्ट आता है वह नॉर्मल सामान्य माना जाता है। शुगर के जो रोगी हैं उनके शरीर में बहुत ही ज़्यादा अच्छा कंट्रोल माना जाता है यदि सात से कम आता है रिजल्ट, लेकिन ठीक ठीक सा एवरेज फेयर कंट्रोल माना जाता है यदि आठ से लेकर के नौ के बीच में रिजल्ट आता है। और बहुत ही ख़राब कंट्रोल माना जाता है, बहुत ही पुअर कंट्रोल माना जाता है यदि नौ से ज़्यादा आता है। तो इन लोगों को बहुत ही ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत है, अपना शुगर अच्छे से कंट्रोल करने की ज़रूरत है। यदि कोई शुगर का रोगी नहीं है पहले से और उसकी जांच कराई जाती है तो यदि उसकी वैल्यू जो है वो 6.5 से ज़्यादा आती है तो मान लिया जाता है कि उनको शुगर है, 6.5 से ज़्यादा शुगर को बता देती है। अब इसका जो गोल होता है वो सात रखना होता है, यानी कि सेवन से कम। ये गोल जो है वो शुगर के रोगियों के लिए है। जिन जो लोग शुगर की दवाइयाँ खाते हैं तो उनका सात से कम रखना टारगेट है। लेकिन ये सात से कम रखना जो टारगेट है उसका फ़ायदा क्या है? बेसिकली गोल का उद्देश्य क्या है, क्यों चा-, चाहते हैं कि सात से कम हो? जिन लोगों को शुगर होती है उन लोगों के शरीर में शुगर के कारण बहुत सारी परेशानियां आने लग जाती हैं, खास करके, अ, डायबिटिक रेटिनोपैथी, यानी कि डायबिटिक रेटिनोपैथी जो होती है वो आंखें ख़राब हो जाती हैं। डायबिटिक नेफ्रोपैथी यानी कि शुगर बढ़े रहने के कारण उनके गुर्दे ख़राब होने लग जाते हैं। और डायबिटिक न्यूरोपैथी, न्यूरोपैथी बेसिकली क्या होता है कि उन लोगों की नर्व्स, नसें ख़राब होने लग जाती हैं, उनके पैरों में जलन रहने लग जाती है और उनके शरीर में सुन्नपन रहने लग जाता है, उंगलियां, उन उंगलियों के जो पोरवे होते हैं वो सुन्न रहने लग जाते हैं। तो ये सब चीज़ें यदि सात से कम HbA1c किसी तरीके से अचीव कर लिया जाता है ये टारगेट, तो शुगर के कारण होने वाली ये जो समस्याएं मैंने बताई हैं ये बहुत ही धीमी हो जाती हैं, शरीर ख़राब नहीं हो पाता है शुगर के कारण। बुज़ुर्गों में थोड़ा सा चेंज होता है, बुज़ुर्गों में जो है आठ से कम का टारगेट होता है, क्योंकि बुज़ुर्गों में जल्दी से शुगर कम हो जाती है, वो बेहोश हो जाते हैं हाइपोग्लाइसीमिया के कारण।
अब अगला क्वेश्चन आता है कि भाई ये साल भर में ये टेस्ट कितनी बार होना चाहिए। जो स्टेबल पेशेंट होते हैं, जिनकी ब्लड शुगर बिल्कुल ठीक ठाक कंट्रोल चल रही है, उन लोगों को साल भर में दो बार तो ज़रूर कराना चाहिए। जिन लोगों की शुगर जो है वो कंट्रोल नहीं है अच्छे से और उनकी दवाइयाँ बार बार बदली जा रही हैं शुगर कंट्रोल करने के लिए, तो उनको जो है साल भर में चार बार, चार बार किनको, जिनको शुगर जो है अपनी अच्छे से कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, उन लोगों को साल भर में चार बार ये टेस्ट कराना चाहिए। अब आपको स्क्रीन पर जो है H B A one C की रिपोर्ट दिख रही है एक पेशेंट की। इसमें H B A one C है फोर्टीन पॉइंट सेवन और एवरेज जो ब्लड शुगर रही है पिछले तीन महीनों में वो है तीन सौ पिछहत्तर, यानी कि इनका ब्लड शुगर पर कोई कंट्रोल नहीं रहा है। ये दूसरे रोगी की रिपोर्ट है। इसमें आप देख सकते हैं H B A one C की वैल्यू है फोर्टीन चौदह और जो एवरेज ब्लड ग्लूकोज है नीचे दिया गया है तीन सौ पचपन। तो भाई एवरेज ब्लड ग्लूकोज इसलिए लिखी हुई आती है ताकि डॉक्टर जो है वो अपने रोगी को आसानी से समझा सके कि आपकी शुगर पिछले तीन महीनों में इतनी ख़राब स्थिति में रही है। ज़्यादातर लोगों की जो है H B A one C छः सात आठ इसी इसी रेंज में आती है, लेकिन ये दो रिपोर्ट आपको मैंने इसलिए दिखाई है क्योंकि इनकी वैल्यू बहुत ही ज़्यादा थी। ये रेयर रिपोर्ट है, बहुत ही कम देखने को मिलती है इतनी ज़्यादा बढ़ी हुई शुगर लोगों की। H B A one C का सैंपल जो है वो किसी भी समय आसानी के साथ लिया जा सकता है। इसके अलावा H B A one C की रिपोर्ट जो है वो गलत आने की संभावना केवल तब होती है जब यदि किसी व्यक्ति को खून से संबंधित कोई विकार हो, कोई डिसऑर्डर हो। इसके अलावा यदि किसी शुगर के रोगी को किसी सामान्य नॉर्मल पेशेंट का ब्लड चढ़ा दिया जाए तो उस स्थिति में भी इसकी रिपोर्ट गलत आने की संभावनाएँ होती है। आशा करता हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और उम्मीद है कि आपके जो है मन के बहुत सारे क्वेश्चनों का आंसर इस वीडियो के माध्यम से आपको मिला होगा। अगर अच्छी लगी है वीडियो तो लाइक करना ना भूलें और अगर कोई और मन में आपके क्वेश्चन हैं तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख डालें।